अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद तलहा और आप लोग देख रहे हैं Talha's Physics Academy. आज हम लोग सेकेंड ईयर फिजिक्स के चैप्टर नंबर सोलह यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स और इलेक्ट्रॉनिक्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर कर रहे हैं। बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक भी है और आज जो हम लोग टॉपिक कवर करेंगे वो इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड होगा और वो है Rectification का टॉपिक, जिसमें हम क्या करेंगे, जिसमें हम दो टाइप की Rectification में डिफरेंस भी करेंगे। पहले तो Rectification समझना है और उसके बाद दोनों टाइप की Rectification यानी कि Half Wave rectification और फुल वेव rectification के दरमियान में डिफरेंस भी समझना है। तो सबसे पहले डिफाइन कर लेते हैं कि क्या मुराद है Rectification से। देखो, वैसे रेक्टिफाई को अगर उर्दू में ट्रांसलेट करूं मैं इंग्लिश से तो उसका मतलब होता है बिल्कुल सीधे रास्ते पर लेकर आना, यानी कि सही करना, करेक्ट करना, ठीक है। लेकिन अब क्या ऐसी चीज़ है इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर जो ख़राब है जिसको करेक्ट करना है, तो मैं वो बात आपको समझाता हूँ। देखो, इलेक्ट्रॉनिक्स में Rectification से मुराद है ऑल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करना, ठीक है। Rectification से मुराद है the process of conversion of alternating current into direct current. अब मैं आपको ज़रा याद दिला दूं, जो ऑल्टरनेटिंग करंट है इससे क्या मुराद होती है। देखो, ऑल्टरनेटिंग करंट से मुराद होती है ऐसा करंट जो कि हर एक सेकंड में ऑल्टरनेट होता रहता है, यानी कि अपनी पोलैरिटी को चेंज करता रहता है। हमारे घरों में जो के इलेक्ट्रिक का करंट आ रहा है, जो के इलेक्ट्रिक के जरिए हमारे घरों के अंदर करंट आ रहा है, वो एक्चुअली ऑल्टरनेटिंग है। उसमें एक साइकिल बनती है और उस साइकिल में आप क्या देखते हो कि हर एक टाइम के बाद जो पोलैरिटी है उसकी चेंज होती रहती है। यानी कि मिसाल के तौर पे अगर एक पॉइंट ए और एक पॉइंट बी है तो एक टाइम तक ए से बी की तरफ करंट फ्लो करता है, फिर बी से ए की तरफ करता है, यानी कि अपनी डायरेक्शन को लगातार क्या करता रहता है, ऑल्टरनेट करता रहता है। इसी वजह से इसकी जो वेव फॉर्म है वो इस तरीके की कुछ बनती है कि उसमें पॉजिटिव साइड भी होती है, नेगेटिव साइड भी होती है। उसमें पॉजिटिव हाफ साइकिल होती है, नेगेटिव हाफ साइकिल होती है, जो कि जाहिर करता है कि वहाँ वो जो करंट है वो अपनी पोलैरिटी को लगातार क्या कर रहा है, चेंज कर रहा है, ठीक है। इसी वजह से कभी भी जब हम ऑल्टरनेटिंग करंट को इस्तेमाल कर रहे होते हैं किसी डिवाइस के अंदर तो प्लग लगाते हैं, हम ये नहीं सोचते कि पॉजिटिव कौन सा है नेगेटिव कौन सा है, क्योंकि बात यह है कि वो तो अपनी पोलैरिटी को लगातार चेंज कर ही रहा है, उसमें पॉजिटिव नेगेटिव का चक्कर नहीं होता। जबकि डायरेक्ट करंट क्या होता है, डायरेक्ट करंट वो होता है जो हमें बैटरी से मिलता है, क्योंकि बैटरी की जो पोलैरिटी है वो चेंज नहीं होती। बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल ऑलवेज पॉजिटिव रहता है, बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल ऑलवेज नेगेटिव रहता है। तो इस सूरत में हम क्या करेंगे, इस सूरत में हमें पता है कि भाई जो टर्मिनल है सही टर्मिनल को सही टर्मिनल से ज्वाइन करना पड़ेगा। उसमें हमें ये चेक करना पड़ता है कि यार पॉजिटिव कौन सा है नेगेटिव कौन सा है, क्योंकि बैटरी में उल्टा लगा देंगे तो काम नहीं चलता, समझ के बात। तो वो डायरेक्ट करंट है जो कि एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर फ्लो करता है, वो अपनी डायरेक्शन को चेंज नहीं करता। जबकि जो ऑल्टरनेटिंग करंट है, नाम से जाहिर है कि वो अपनी लगातार डायरेक्शन को क्या करता रहता है, ऑल्टरनेट करता रहता है, यानी कि चेंज करता रहता है, ठीक है। तो अब Rectification से क्या मुराद है, Rectification से मुराद है वो जो ऑल्टरनेटिंग करंट है उसको कन्वर्ट करना डायरेक्ट करंट में, ठीक है। और कन्वर्ट करने के प्रोसेस को Rectification कहते हैं और जो डिवाइस ऐसा करती है उसे कहते हैं रेक्टिफायर। ओके, तो हमारे कोर्स के अंदर दो किस्म की Rectification या दो किस्म के रेक्टिफायर्स हैं। Half Wave rectification है जो कि Half Wave रेक्टिफायर करेगा और फुल वेव rectification है जो फुल वेव रेक्टिफायर करेगा। तो हम पहले देख लेते हैं कि Half Wave rectification किस सर्किट के जरिए होती है।
तो जैसा कि मैंने समझाया, Half Wave rectification में जो रेक्टिफायर होता है वो कंडक्ट करता है करंट को only during the positive half cycles of the input alternating supply, ठीक है ना। अब ये बात समझ जाओ कि जो Half Wave rectification है वो कंडक्ट करेगा, यानी कि वो करंट को पास करेगा सिर्फ और सिर्फ कौन सी साइकिल के दौरान, जो पॉजिटिव हाफ साइकिल बनती है, यानी जो पॉजिटिव वाला पोर्शन होता है साइकिल का, वेव का, सिर्फ उस पर जो है वो कंडक्ट करेगा, अदरवाइज कंडक्ट नहीं करेगा। The negative half cycle of the A C supply are suppressed, उसको वो खत्म कर देता है, यानी कि ड्यूरिंग नेगेटिव हाफ साइकिल कोई भी करंट पास नहीं होता, no current is conducted and hence no voltage appears across the load. जो हमने लोड लगाया हुआ होता है एक्सटर्नल सर्किट के अंदर, यानी कोई भी लोड हो सकता है, जो चीज़ हम चलाना चाह रहे हैं इस रेक्टिफायर के थ्रू उसको हम लोड कहते हैं, तो उसके ऊपर कोई वोल्टेज नहीं आता, कोई वोल्टेज नहीं आता तो मतलब वो वर्किंग में नहीं होता। तो इस तरीके से आप ये बात समझ लो कि करंट हमेशा फ्लो करता है सिर्फ एक डायरेक्शन में through the load after every half cycle, यानी कि हाफ साइकिल के बाद ही करंट फ्लो करता है, फिर रुक जाता है नेगेटिव हाफ साइकिल में, फिर पॉजिटिव के अंदर फ्लो करता है, फिर नेगेटिव में रुक जाता है, ठीक है। तो अब जो यहाँ पे मैंने आपको वर्डिंग में समझाया ना, अब जरा आप उसको सर्किट डायग्राम के जरिए देखो। सर्किट डायग्राम के अंदर देखो ये आ गई हमारी ऑल्टरनेटिंग करंट की सप्लाई, ठीक है ना, यानी कि जो इनपुट है वो ऑल्टरनेटिंग करंट की सप्लाई है, और ऑल्टरनेटिंग करंट की सप्लाई का जो सिंबल है ना वो यही होता है, एक वेव का सिंबल जो कि आपको नजर आ रहा है, ठीक है। उससे हमने क्या कनेक्ट कर दिया, उससे हमने कनेक्ट कर दिया एक डायोड को, और डायोड का ये सिंबल जो है आपको मालूम होगा कि ये जो साइड होती है ट्रायंगल वाली, ये पी साइड को शो करती है, और ये जो लाइन होती है ये शो करती है एन साइड को, ठीक है ना। यानी कि हमने ऑल्टरनेटिंग करंट सप्लाई के साथ, और ये सिंपलेस्ट Half Wave rectifier में आपको बता रहा हूँ कि ऑल्टरनेटिंग करंट सप्लाई के साथ हमने यहाँ पर लगा दी एक डायोड, ठीक है, और फिर यहाँ पर इस पूरे सर्किट को कनेक्ट कर दिया आगे एक लोड से। ये जो लोड है ना उसको सर्किट में हम शो तो रेजिस्टेंस से करते हैं, लेकिन आप ये समझ जाओ कि ये रेजिस्टेंस जो है ना ये बेसिकली लोड है, यानी कि जो चीज़ हम इस रेक्टिफायर के थ्रू चलाना चाह रहे हैं यहाँ पे वो चीज़ लगी हुई होगी। मतलब कि अगर मैं एक मोबाइल फ़ोन को चार्ज करना चाह रहा हूँ तो वो यहाँ पे वो मोबाइल फ़ोन लगा हुआ होगा, एक लैपटॉप को चलाना चाह रहा हूँ तो एक लैपटॉप लगा होगा, यानी कि जो भी चीज़ मैं चलाना चाह रहा हूँ इस Rectification के बाद वो यहाँ पे लोड है आर एल, और बाकी ये डायोड लगी हुई। और याद रखो ये साइड हो गई पी और ये वाली साइड कौन सी है, एन साइड, और बाकी हम इनपुट तो दे रहे हैं आपको पता है ऑल्टरनेटिंग करंट का। अच्छा जी, अब फॉर एग्जाम्पल जो वेव आई एसी, वैसे आपको पता है जो एसी वाली होती है, जो ऑल्टरनेटिंग करंट होता है वो इस तरीके से होता है, यानी कि पूरी की पूरी वेव बन रही होती है, पॉजिटिव नेगेटिव साइकिल्स वगैरह बन रही होती है ना इस तरीके से। तो अभी मैंने सिर्फ आपको बताया कि जब पॉजिटिव हाफ साइकिल चल रही होगी, ठीक है, जब ये पॉजिटिव हाफ साइकिल चल रही होगी तो फॉर एग्जाम्पल ये वाला जो टर्मिनल है ना ये हो जाएगा पॉजिटिव, जैसा कि आपको नजर भी आ रहा है, और ये हो जाएगा नेगेटिव जो कि क्लियरली नजर आ रहा है। अब आप देखो कि यहाँ पे जो बाइसिंग है वो कौन सी हुई है, जो लास्ट लेक्चर में समझा चुका हूँ। पॉजिटिव साइड जुड़ी हुई है पी साइड से, और जो नेगेटिव टर्मिनल है वो जुड़ा हुआ है एन साइड से। तो अगर पॉजिटिव पॉजिटिव से जुड़ा होता है और नेगेटिव नेगेटिव से जुड़ा होता है तो इसको कहते हैं फॉरवर्ड बाइसिंग। सही ना? मेरा बाइसिंग में मैंने आपको समझाया भी था कि अगर डायोड की पी साइड यानी कि पॉजिटिव वाली साइड पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ी हुई है और जो एन साइड है वो नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ी हुई है, तो इस किस्म की बाइसिंग को फॉरवर्ड बाइसिंग कहते हैं। और फॉरवर्ड बाइसिंग के अंदर मैक्सिमम करंट पास होता है। अगर ये बात नहीं पता, नहीं समझ में आ रही है, तो लाजमी तौर पे इस लेक्चर को यहाँ पे रोक के जो बाइसिंग वाला लेक्चर मैंने अपलोड किया था उसको आप देखो, और अगर उसको देखा हुआ है तो फिर ये बात आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है ना। तो यानी करंट मैक्सिमम पास होगा तो आउटपुट हमें क्या मिलेगा, करंट इस तरीके से पास होगा पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ, और आप देखेंगे हमें आउटपुट में भी पॉजिटिव हाफ साइकिल मिलेगी। यानी कि जब तक पॉजिटिव हाफ साइकिल चलती रहेगी हमारे ऑल्टरनेटिंग करंट की, जब तक आउटपुट में आपको एक पॉजिटिव करंट मिलता रहेगा, और वो फॉर एग्जांपल इस तरीके से पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ फ्लो करता रहेगा, जो कि यहाँ पे रेड एरोज आपको शो कर रहे हैं। लेकिन ऑल्टरनेटिंग करंट की जो पॉजिटिव साइकिल है उसके बाद यकीनन नेगेटिव साइकिल आनी चाहिए आगे। तो जब नेगेटिव साइकिल आती है तो आप देखेंगे ऑल्टरनेट हो जाएगा। जरा दोबारा से देखिए इधर, अभी ये वाली साइड पॉजिटिव थी, ये वाली साइड नेगेटिव थी, लेकिन ऑल्टरनेटिंग करंट की खास बात ये कि अब जब नेगेटिव साइकिल स्टार्ट होगी तो जो टर्मिनल है ना ये ऑल्टरनेट हो जाएंगे, यानी पॉजिटिव वाली साइड नेगेटिव हो जाएगी और नेगेटिव वाली साइड पॉजिटिव हो जाएगी। देखो ऐसे, ठीक है, ये हो गया ना ऑल्टरनेट, ये नेगेटिव हो गया, पॉजिटिव हो गया। अब देखो कौन सी वाली बाइसिंग हो रही है। अब जो डायोड की पी साइड है वो नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ी हुई है और जो एन साइड है वो पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ी हुई है। इस बाइसिंग को कहते हैं रिवर्स बाइसिंग, और रिवर्स बाइसिंग में मैं समझा चुका हूं, practically no current passes through the reverse bias. ठीक है, कोई भी सर्किट अगर रिवर्स बाइस्ड होगा तो उसमें कोई भी करंट पास नहीं होता, practically no amount of current will flow. ठीक है, तो नतीजा हमें आउटपुट में क्या मिलेगा, आउटपुट में हमें कुछ नहीं मिलेगा बल्कि एक गैप मिल जाएगा हमें। यहाँ पे क्लियरली हमें एक गैप नजर आ रहा है, यानी करंट जब तक ये नेगेटिव हाफ साइकिल चलती रहेगी आउटपुट में हमें कोई करंट नहीं मिलेगा। ठीक है, लेकिन अब फिर वही बात है, अगला पॉजिटिव साइकिल आना चाहिए। ये आ गया अगला पॉजिटिव साइकिल। जैसे ही अगला पॉजिटिव साइकिल आया तो फिर वही बात है, ऑल्टरनेटिंग हो जाएगी, यानी ये वाली साइड पॉजिटिव बन जाएगी, ये वाली साइड नेगेटिव बन जाएगी। पॉजिटिव पॉजिटिव से जुड़ा है, नेगेटिव नेगेटिव से जुड़ा है। ये हो गई हमारी फॉरवर्ड बाइसिंग। फॉरवर्ड बाइसिंग में करंट पास होगा और देखो आउटपुट हमें कैसा मिलेगा, आउटपुट में हमें ये पॉजिटिव साइकिल मिल जाएगी। तो देख लो जैसे जैसे पॉजिटिव साइकिल होती है तो ये पॉजिटिव साइकिल हमें मिलती है, यानी कि आउटपुट के अंदर जो करंट है वो अपनी डायरेक्शन को अल्टरनेट नहीं करता। और फिर वही बात है, जब यहाँ पे नेगेटिव साइकिल आएगी हमारे ऑल्टरनेटिंग करंट सप्लाई वाले में तो आउटपुट में हमें कोई भी करंट नहीं मिलेगा, क्योंकि देख लो जो बाइसिंग है नेगेटिव पॉजिटिव से जुड़ा है और यहाँ का एन साइड पॉजिटिव से जुड़ा है, तो कोई भी करंट पास नहीं होगा। तो आप देखोगे आउटपुट के अंदर हमें एक गैप मिलेगा। तो लाजमी तौर पे क्लियरली नजर ये आ रहा है कि यहाँ पर जो आउटपुट है उसमें सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव करंट फ्लो कर रहा है, नेगेटिव नहीं है। और ये एक्चुअली डायरेक्ट करंट ही है, ऑल्टरनेट करंट नहीं है, क्योंकि अब नेगेटिव साइकिल को हमने पूरे तौर पे क्या कर दिया है, कट ऑफ कर दिया है।
Now half wave rectification के अंदर एक चीज़ नोट करी कि यार बार बार क्या हो रहा है, करंट का एक अमाउंट जो है वो ज़ाया हो रहा है जो कि हम यूज़ नहीं कर पा रहे। तो ऐसा तो नहीं होना चाहिए, हमें करंट को यूज़ करना है। तो ऐसी सूरत के लिए हम हाफ वेव को रेक्टिफाई करने के बजाय कोशिश करते हैं कि फुल वेव को रेक्टिफाई करने की कोशिश करें, और फुल वेव को रेक्टिफाई करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं फुल वेव रेक्टिफायर। ठीक है, तो अब देखो डायग्राम के अंदर हम क्या चेंज करने वाले हैं। तो पहले फुल वेव की डेफिनेशन देख लो। फुल वेव Rectification के अंदर करंट फ्लो करता है through the load in the same direction for both half cycles of the input. जो इनपुट ऑल्टरनेटिंग करंट होता है ना, अभी हमने देखा कि जो हाफ वेव है उसके अंदर पॉजिटिव हाफ साइकिल के दौरान जो है वो कंडक्शन होती है, नेगेटिव हाफ साइकिल पूरी की पूरी कट ऑफ हो जाती है। लेकिन फुल वेव Rectification में पूरी की पूरी वेव जो है वो सेम डायरेक्शन के अंदर फ्लो करवा देते हैं हम लोग। ये देख लो, सेम डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है, यानी कि हो तो डायरेक्ट ही करंट जाएगा, लेकिन जो इनपुट की दोनों साइकिल्स थी यानी पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हाफ साइकिल्स मिलाकर करंट फ्लो करेगा इन the same direction. और ये अचीव किया जा सकता है दो डायोड्स के जरिए। यानी कि अब जो फर्क जो मैं आपको कह रहा था कि फर्क आएगा, Half Wave Rectification के अंदर सिर्फ एक डायोड थी और फुल वेव Rectification में हम इस्तेमाल करते हैं दो डायोड्स को और उनसे करंट पास होता है ऑल्टरनेटली। तो ऑल्टरनेटिंग करंट की जो सप्लाई है वो तो वही है जो मैंने आपको बता दिया, यहाँ से ऑल्टरनेटिंग करंट मिल रहा होगा सप्लाई में। दो डायोड्स हैं, एक डायोड को हमने डी वन का नाम दे दिया है, एक डायोड को हमने डी टू का नाम दे दिया है। और याद रखना है कि दोनों जो है वो सेम डायरेक्शन के अंदर अप्लाई हमने यहाँ पर लगानी है। जैसे ये इसकी पी साइड है और एन साइड है तो यकीनन इसी डायरेक्शन के अंदर लगाना है, डायोड का भी पी साइड और एन साइड, और यहाँ पर जो है वो लोड आ गया। और फिर मैं दोबारा बता दूं कि मैं सिंपलेस्ट आपको बता रहा हूँ ट्रांसफार्मर लगाए बिना, क्योंकि बेसिकल जो बात मुझे आपको समझानी है वो फुल वेव Rectification है, ना कि ऑपरेशन ऑफ ट्रांसफार्मर, जो कि ऑलरेडी मैं चैप्टर नंबर फोर्टीन में आपको समझा चुका हूँ। तो बेसिक डायग्राम की तरफ मैंने सोचा कि ज़्यादा बेहतर रहेगा कंफ्यूज करने के बजाय। तो यहाँ पे डी वन और डी टू दो हाफ साइकिल्स नज़र आ रही हैं। तो स्टार्ट करते हैं इसका ऑपरेशन। तो सबसे पहले जब वो ऑल्टरनेटिंग सप्लाई की पॉजिटिव हाफ साइकिल आएगी तो देख लो जब तक पॉजिटिव हाफ साइकिल चलेगी, लेट से ये वाला टर्मिनल पॉजिटिव हो जाएगा और ये वाला टर्मिनल नेगेटिव हो जाएगा। तो अब जरा आप गौर से डी वन को देखो, डी वन की पी साइड पॉजिटिव से जुड़ी है और डी वन की एन साइड यहाँ पे जाकर नेगेटिव से जुड़ी हुई है, यानी कि जो डी वन है वो हो गई फॉरवर्ड बाइस्ड। ठीक है, एफ से शो कर देता हूँ यहाँ पे, डी वन जो है वो फिलहाल फॉरवर्ड बाइस्ड हो गई है। जबकि आप जरा डी टू को देखो, डी टू के साथ क्या मामला चल रहे हैं। डी टू की जो पी साइड है वो जुड़ी हुई है नेगेटिव टर्मिनल से और जो एन साइड है वो जुड़ी हुई है पॉजिटिव टर्मिनल से। पॉजिटिव नेगेटिव से जुड़ा हो, नेगेटिव पॉजिटिव से जुड़ा हो, तो वो कौन सी बाइसिंग होती है, वो जाती है रिवर्स बाइसिंग, यानी कि डी टू हमारी फिलहाल रिवर्स बाइस्ड हो रही होगी। और जैसे कि ऑपरेशन पता है आपको बाइसिंग का, फॉरवर्ड बाइसिंग में मैक्सिमम करंट पास होता है और रिवर्स बाइसिंग में आ, कोई करंट पास नहीं होता। तो फिलहाल कंडक्शन कौन करेगा, फिलहाल कंडक्शन करेगा डी वन, और डी वन क्योंकि पॉजिटिव की वजह से कर रहा है तो जो पॉजिटिव हाफ साइकिल है वो हमें यहाँ पे मिलेगी और करंट फ्लो करेगा ऐसे पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ। तो देख लो जब तक पॉजिटिव हाफ साइकिल चल रही है जब तक डी वन कंडक्शन करेगा और डी वन पूरा का पूरा कंडक्शन करता रहेगा, यानी कि पूरी की पूरी फिलहाल पॉजिटिव हाफ साइकिल हमें मिल रही है इन the output.
ओके, अब फिर वही बात है, ऑल्टरनेटिंग करंट ऑल्टरनेट होगा। जैसे ही वो ऑल्टरनेट होगा नेगेटिव हाफ साइकिल आएगी, तो देखिए यहाँ पर ये जो हमारी पॉजिटिव साइड थी और जो नेगेटिव थी ये भी तो ऑल्टरनेट होंगे, तो ऑल्टरनेट हो गए, यह पॉजिटिव हो जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा। अब ज़रा गौर से देखिए डी वन को, डी वन में जो पी साइड है वो नेगेटिव से जुड़ी है और जो एन साइड है वो यहाँ पर जाकर पॉजिटिव से जुड़ी है, यानी कि अब फिलहाल जो डी वन है वो हो गई है रिवर्स बाइस्ड। और अब ज़रा डी टू को देख लो, डी टू की जो पी साइड है वो जुड़ी हुई है पॉजिटिव से और जो एन साइड है वो जुड़ी हुई है नेगेटिव से। इसका मतलब डी टू इस मर्तबा कौन सी बाइसिंग में है, वो है फॉरवर्ड बाइसिंग में। तो करंट पास होगा फॉरवर्ड बाइसिंग में मौजूद हमारी डी टू की वजह से। और देख लो पॉजिटिव पॉजिटिव से जुड़ा है, पॉजिटिव डायरेक्शन में करंट फ्लो करेगा, तो यकीनन आउटपुट में भी डी टू का करंट हमें पॉजिटिव मिलेगा, यानी कि करंट पास होगा from this positive to this negative, जो कि मैं कन्वेंशनल करंट को शो कर रहा हूं। तो डी वन आ गया, डी टू आ गया, और आप देखो कि जो पॉजिटिव हाफ साइकिल थी वो भी यहाँ पे पॉजिटिव आ रही है और जो नेगेटिव हाफ साइकिल थी वो भी यहाँ पे पॉजिटिव में कन्वर्ट हो गई है, यानी कि करंट आउटपुट में फ्लो कर रहा है इन the same direction, यानी कि ये बन गया है डायरेक्ट करंट। चलो एक और पॉजिटिव साइकिल के लिए समझाते हैं। जैसी पॉजिटिव हाफ साइकिल स्टार्ट होगी ये साइड हो जाएगी पॉजिटिव, ये साइड हो जाएगी नेगेटिव। पॉजिटिव पी से जुड़ा हुआ है और एन जो है वो नेगेटिव से जुड़ा हुआ है, यानी कि इस मर्तबा हमारा जो डी वन होगा वो फॉरवर्ड बाइज्ड हो जाएगा और जो डी टू है वो अपने आप आप समझ सकते हो वो रिवर्स बाइज हो जाएगा, क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव से जुड़ा है और एन साइड जो है वो पॉजिटिव से जुड़ी है। तो अब करंट फ्लो करेगा थ्रू डी वन और हमें पूरी की पूरी हाफ साइकिल यहाँ पे पॉजिटिव में मिलेगी। और फिर दोबारा से जब हाफ नेगेटिव हाफ साइकिल आएगी फाइनली तो कंडक्ट करेगा हमारा डी टू, और जब डी टू कंडक्ट करेगा तो हमें आउटपुट में करंट मिलेगा in the same direction due to D two. तो अब आप देखिए पूरी की पूरी जो वेव थी ऑल्टरनेटिंग करंट की वो कन्वर्ट हो गई है डायरेक्ट करंट में डी वन की वजह से, डी टू की वजह से। तो यहाँ पर हमें अनइंटरप्टेड करंट मिलेगा, यानी कि लगातार करंट मिलता रहेगा, जो कि आमतौर पे लैपटॉप के चार्जर करते हैं, जो कि मोबाइल फ़ोन चार्जर्स करते हैं, ये जितने भी रेक्टिफायर सर्किट्स हैं वो बस ऐसे ही करते हैं कि हमें पूरा का पूरा जो करंट होता है डायरेक्ट करंट वो मिलता रहता है अनइंटरप्टेड। ठीक है, तो अब हमें ये भी समझ में आ गया कि Half Wave Rectification किस तरीके से होती है और फुल वेव Rectification किस तरीके से होती है। इसके अलावा एक और भी होती है ब्रिज Rectification, बट वो हमारे कोर्स में नहीं है तो उसको मैंने डिस्कस नहीं करा। बट I hope कि जो Half Wave Rectification है और फुल वेव Rectification है वो आपको समझ में आ गई होगी। और इंपॉर्टेंट टॉपिक है, डिफरेंस के तौर पे भी इसको जहन में रखो कि दोनों में क्या क्या मेन पॉइंट्स का डिफरेंस है। तो बाकी Rectification एक इंपॉर्टेंट प्रोसेस है जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स की बुनियाद है, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस चलती ही तब हैं जब हम ऑल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करते हैं, उसके बाद ही यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि पावर सप्लाई लगती है तो कंप्यूटर काम करता है, फिर जो एडॉप्टर लगता है लैपटॉप में वो लैपटॉप की बैटरी को जो कि डायरेक्ट करंट से चलती है वो ऑल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करता है। फिर जो हमारा सेल फोन का चार्जर होता है, चार्जर भी एक ख़ास किस्म का रेक्टिफायर सर्किट है। आ, सिर्फ रेक्टिफायर नहीं, उसमें और भी बहुत कुछ होता है, लेकिन बेसिक जो बात है वो है Rectification की, ठीक है। तो अगर कोई कन्फ्यूजन रह गई है तो इंशाल्लाह मैं उसको दूर करने की कोशिश करूँगा। आप लिख देना कमेंट सेक्शन के अंदर। इस लेक्चर के लिए इतना ही है, अगले लेक्चर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।